नमस्कार दोस्तों मैं हूं आसी फर्मा नालोज एपीम दोस्तों आप लोगों के एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे डी फर्मा एक्जिक्ट एक्जाम के बारे में डी फर्मा एक्जिक्ट एक्जाम दोस्तों सब्जेक्ट है दोस्तों सब्जेक्ट है वाट इज दा आईपी लिमिट सिंकिंग टाइम एब्जर्प्शन अब काटन दोस्तों जो आईपी में जो इंडियन फर्मकोपिया है जो काटन की जो छमता होती है कितने टाइम में वो वाटर को एब्जार्ब कर लेता है वो किशन पुछा गया है वो होता है दोस्तों 10 सेके करने में दोस्तों वो इब्जार्ब कर लेता है ठीक है नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों किशन नंबर टू के बारे में किशन नंबर टू के बारे में बात करेंगे दोस्तों देनार्मल बैलू आप हीमोगलोबीन इन इंफेक्ट जो नार्मल बैलू होती है दोस्तों ब्ले एक वाड टैंपरेचर इन डे क WILL टो जो किसने टेंपरेचर पर दोस्तो ब्लेड जो है इंपरेचें ब्लेड़ा जाता है ब्पवा दोस्तों सपोस्वित पुल सविक दो घाक है प्लेग किसव दो लेका सब्सक्राइब बेड है दोस्तो देन मेनी फर्मासिस्ट शुड भी दियर तो उसमें कितने फर्मासिस्ट दोस्तो होंगे होंगे दोस्तो दस फर्मासिस्ट सीक है नेक्स बात करेंगे दोस्तो वाट वाट इस दर लेंथ आप ट्यूब आफ ट्रांस फ्यूजन से दोस्तो जो बीटी सेट होत इसका जो फूल फार्म होता है एकोनामिक कॉंटिटी अडर कॉंटिटी होता है थीक है नेक बात करेंगे दोस्तों पीसी भी स्टेंड बात पीसी भी क्या होता है दोस्तों पाइकेस सेल वाई लोम इसको बोलते हैं तोनने हाँ इसके बात करत के हैं कि यह इस टाइब कापनर चर्कीन मेज़ियो इस बात करें होगे-प्रप रहाता है एक दिपर सकत्रों इसका मतलब काजिज आप दिडिज होता है और नेक्स दोस्तों बात करेंगे और ओयं मिस्टेंड फार रिड़ ओनली मेमरी इसको बोलते हैं दोस्तों ठीक है अगर एक बार लात लग जाती है तो आप बार बार उसको ही मांगते हैं तो इसमें से कौन से नहीं है दोस्तों मार्फीन हिरोईन एलकोहल दोस्तों यह सब का है यह सब दोस्तों एडिक्टिव ड्रग है लेकिन टी एंड कॉफी दोस्तों नहीं है टी आप चाहे मिले चाहे न हैं जाल मिलें पीते हैं ठीक है इसमρα Whoo अब आश्छी इंड ही रोइन का मंजर दोस्तों जो हिरोईन होता और मौर्फी नocy ранu था किसके अंथर का था था अभी बताया मैंने वह नसло कोटिक सबहस्तन होते हैं दोस्तों ठीक है नेक्स करेंगे इज इस्टेट रेजल्टिंग फ्रम्द रिपीटेड यूज आप ड्रग इसका मतलब है दोस्तों ड्रग है भी हो चुन दोस्तों किसी चिटके अगर है भी हो जाती है बार-बार उसी चीज को अब रिक्वार्मेंट होती है ठीक है वह क्यूशन पुछा गया है इटायर की बात करेंगा दोस्तों दे नार्मल पयल्व कवलिस्ट्रॉल दो बलट मेर दोस्तों के नार्मल बैल्यसी खितना वथी होथी एक सो बीच से दोस्तों चालीस एम्जी ऀक्सेंटेज नेक्स बात करेंगे दूसणाओ अफ एघस्पीटल और एक्सेप्ट दुस्तोर में कौन सा है लेकिन ये दोस्तों नहीं आता है promotion of drug usage ये दोस्तों नहीं आता है इसलिए ये C वाला answer हो जाएगा next बात करेंगे plastible device use in दोस्तों plastible device होता है circumstance में use होता है next बात करेंगे the color of the container use for the disposal of waste service दोस्तों कौन सा color होता है जो use होता है वो होता है दोस्तों blue color next बात करेंगे दोस्तों hepatitis EJ hepatitis दोस्तों एक type का viral disease है bacterial disease है वो है दोस्तों viral disease virus के current hepatitis होता है hepatitis C, hepatitis B दोस्तों होता है hospital require infectious or call disease उसको क्या बोलते हैं दोस्तों nasocomical infection next बात करेंगे दोस्तों one among of the following is a communicable disease इसमें से दोस्तों कौन सा communicable disease है उसके बारे में पूछा गया है communicable disease मतलब दोस्तों वो है philaria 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 दोस्तों दोस्तों फाइल एरिया बोलते हैं next बात करेंगे दोस्तों the minimum qualification required to start the community pharmacies दोस्तों फार्मेंसी में इंट्री करने के लिए minimum qualification deferma ही है तो deferma इसका सही हो जाएगा next बात करेंगे दोस्तों एड्रग वीच expel out cough from the bronchi is called expel out मतलब जो कौन सार जो दोस्तों ड्रग है जो अपर रिस्पारेट्स या रिस्पारेट्री ट्रैक से expel करता है कफ को बाहर करता है ठीक है उसको क्या बोलता है expect to rent next बात करेंगे दोस्तों एड्रग that prevent infections and decay is called as दोस्तों कौन सा ड्रग है जो infection और decay मतलब साड़ा हुआ अगर जो घाव बन जाता दोस्तों वो किसके दोरा टिट किया जाता है वो होता दोस्तों antiseptic cream होती है या फिर कोई भी चीज उस पर लगाया जाता है antiseptic होना चाहिए ठीक है कि नेक्स बात करेंगे दोस्तों इन हस्पिटल द ऑक्सीजन ट्यूब फार रिस्पारे संस कांटेन ऑक्सीजन और किसको किसको जो हक्स करता है हीलियम को दोस्तों करता है और अक्सीजन को कांटेन करता है तर रूल आप हश्पिटल फर्मासिस्ट इस दो दोस्तों हश्पिटल में जो फर्मासिस्ट का रॉल है वो क्या है वो है in in serving inventory dispensing medicine monitoring medicine safety दोस्तों तीनों सही इसलिए यसमें आलाप देवाब हो जाएगा नेक्स बात करेंगे दोस्तों, which is not the following not silent feature of a hospital pharmacy, इसमें दोस्तों, design and new drug, बी वाला दोस्तों, सही हो जाएगा, नेक्स बात करेंगे दोस्तों, which of the following is not adhesive plaster, इसमें से कौन से दोस्तों adhesive plaster नहीं है, वो है दोस्तों, बी वाला सही हो जाएगा, नेक्स बात करेंगे, serotonin syndrome is treated with, serotonin syndrome treated with, दोस्तों, साइपो, ये वाला सी वाला दोस्तों, सही हो जाएगा इसमें, नेक्स बात करेंगे दोस्तों, depth zone is used commonly in the treatment of, depth zone, selection दोस्तों आप लोगों ने पढ़ा होगा, वो कहां योज होता है, हो होता है दोस्तों, हैंसन डिजीज में, नेक्स दोस्तों बात करेंगे, गाबा पेक्टीन is indicated for the treatment of epilepsy में दोस्तों, यूज होता है, गाबा पेक्टीन, ठीक है दोस्तों, उमीद हो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक करिएगा, चैनल को सबस्वाइब जरूर करिएगा, दोस्तों ऐसे मेरा सब वीडियो बन चुका है, जो भी एक्जिट इक्जाम का है, दोस्तों, तीन सब्जिक्ट बन गया है, चोथा सब्जिक्ट का वीडियो है, यह लगातार कांटीनू, दोस्तों वीडियो आएगा, दोस्तो इंपोर्टन क्यूचन है आप लोग पढ़ते रहेगे और डेली का डेली दोस्तो पढ़ेंगे तो आपके दिमाग में दोस्तो सेट हो जाएगा आप आप लोग आसानी से जो है एक जी टिक जम को करेक्ट कर सकते हैं एक ही बार में वीडियो पूरा देखने के लिए दन्नमाद